Hello student, myself Kiran Sharma from Happy Cambridge School. बेटा आज की इंग्लिश की activity में हम verb एंड नाउन चूज करेंगे, ठीक है। अब हमें पत, सबसे पहले पता होना चाहिए कि verb क्या होता है, नाउन क्या होता है। सबसे पहले देखिए नाउन, जब भी किसी पर्सन, प्लेस या थिंग्स ये चीज़ें आ जाएंगी वो होंगी हमारी नाउन। और verb, a verb is a word that tells something about a person और ए थिंग्स। verb वह होता है जो हमें ये बताता है कि कोई पर्सन या वस्तु कर क्या रही है, मतलब कि कौन सा एक्शन कर रही है, कौन सा डूइंग वर्क कर रही है। अब देखिए हम इस activity में क्या करेंगे, हमें यहाँ पर पूरी एक रो दी हुई है, जैसे first, second, third, four, five, six, seven, eight, nine, ये नाइन हमारे पास रो दी हुई है। इसमें हमें क्या करना है, circle the verb and underline the noun. इस लाइन में जो हमारे verb होंगे उसको तो हमें सर्कल करना है और नाउन को अंडरलाइन करना है। वॉक ऑलरेडी किया हुआ है पहले ही, ये verb है। वॉक मीन्स होता है चलना, ये कोई भी एक्शन verb हो गया, इसीलिए हमने इसको सर्कल कर दिया। Pulley, gear, castle, pioneer. Pulley क्या होती है, एक मशीन हो गई, तो कोई वस्तु हो गई ना, तो ये क्या हुआ हमारा नाउन, इसको हम अंडरलाइन करेंगे। उसके बाद आ गया हमारा गियर। ये भी बेटा कोई इक्विपमेंट होता है, कोई भी उपकरण, कोई भी औजार जिसको बोलते हैं हम, ठीक है। ये हमारा हुआ verb, इसको हम सर्कल करेंगे। कैस्टल और पायनियर, पायनियर क्या होता है, लीडर होता है जो हमें कोई भी मार्गदर्शन दिखाता है। तो ये और ये, ये एक प्लेस हो गया और ये लीडर हो गया, तो इसको हम अंडरलाइन करेंगे और ये हो गए हमारे नाउन। सेकंड और बता देती हूँ मैं आपको, merchant, king, village, climb, remember. Merchant means व्यापारी, व्यापारी क्या हुआ, एक पर्सन, इसीलिए ये हमारा क्या हुआ नाउन, नाउन को मैं अंडरलाइन करूंगी। किंग मीन्स होता है राजा, राजा भी हमारा नाउन हुआ, इसको भी मैं अंडरलाइन करूंगी।
विलेज, विलेज में क्या है? गाँव। गाँव एक हमारा प्लेस हो गया, ये भी मेरा क्या हुआ? नाउन। क्लाइंब मीन्स होता है चढ़ना, तो ये कोई एक्शन हो गया, ठीक है, तो ये मेरा हुआ verb. रिमेंबर, याद करना, इसमें भी हम कुछ करेंगे, तो ये भी हमारा हुआ verb. एक थर्ड और देखो बेटा आप, things, eat, recliner, table, table, emotion. Think means क्या हो गया? सोचना, ये भी एक्शन verb हो गया, तो इसको भी हम सर्कल कर लेंगे, ये हमारा हो गया verb. ईट खाना, ये भी हमारा क्या हो गया? verb. रीलियर यानी कि झुकने वाला, ये मेरा हो गया नाउन, इसमें कोई काम नहीं होना। टेबल, ये मेरी होगी थिंग्स, वस्तु हो गई। इमोशन, इमोशन मीन्स होता है भावनाएँ, ये भी बेटा मेरा क्या चीज़ है? नाउन। इस तरह से हमने इस पूरी activity को अपनी इंग्लिश की ग्रामर की नोटबुक में करना है। ये आपको दिया हुआ है, यहाँ से शुरू करेंगे आप, वैसे पूरा उतार लेंगे, ठीक है, उसके ऊपर लिख लेना English activity, pick out verb and noun, और इसको आप अपनी ग्रामर की नोटबुक में करेंगे। ओके, thanks बेटा।